Microsoft Word में आज हम पढ़ने वाले हैं Find, Replace and Go To बहुत अच्छा विगल्प है, यह तीनों विगल्प Microsoft Word के अंदर बहुत ज्यादे यूज होता है कोई भी डॉकुमेंट अगर आप राइट कर रहे हो, उसके अंदर किसी सब्द को ढूड़ना है या किसी सब्द की जगर दूसरे सब्द को Replace करना है या आपको सैकोडो पेज में से किसी एक पेज के उपर जाना है तो यह तीनों आप्शन कैसे ब्रेव होते हैं, आज के क्लास में हम देखेंगे तो आईए हम एक पेज को बना लेते हैं, डोकुमेंट को लिख लेते हैं और इसके उपर हम इसको दिखाते हैं यहां देख सकते हैं कि हमने कुछ पेरग्राफ यहां पे लिखे हुए हैं, कुछ पेजिज हमने यहां पे बना रखे हैं इसके उपर हम आपको find करना सबसे पहले हम आपको बताने जा रहे हैं। अगर हम आपसे कहें कि इसमें किसी particular सब्द को आप खोजिए कि वो कहां कहां किस किस paragraph के अंदर लिखा हुआ है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा। एडिट मेनू के अंदर जाना होगा और find option पे यहां पे देख सकते हो find का option दिया है। या shortcut तरीका Ctrl प्लस F को प्रेस करिए का। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने find and replace का dialogue box खुल जाएगा। यहां देख सकते हैं सबसे पहले find का option दिया है और यहां पूछ रहा है find what यहां पे आपको क्या करना होगा कि उस सब्द को जिसे आप अपने file के अंदर ढोड़ने जा रहे हो उस सब्द को आपको लिखना पड़ेगा। तो चलिए मैं इसके अंदर किसी particular सब्द को लिखता हूँ जैसे मैंने लिखा fox मैं यह जानना चाहता हूँ कि fox जो word है इस file के अंदर इस paragraph के अंदर कहां कहां लिखा हुआ है तो इसे जानने के लिए आपको यहां find next पे क्लिक करना होगा आप देखते जाएए find का बहुत ज जाएगा कि वो सब्द कहां कहां लिखा गया है आप देखें अगर आप चाहते हो कि हम अपने पूरे प्यारग्राफ के अंदर पूरी फाइल के अंदर एक बार में पता कर लें कि वो सब्द कहां कहां लिखा गया है तो इसके लिए यहां एक विकल पार रहा है हाइलाइट all item found in, आप इस पर क्लिक करिये का, क्लिक करने के बाद दिखिए, में डाकुमेंट के अंदर आपको यहां पर रखना है, डाकुमेंट आपसन दिखाएगा, और यहां पर find all पर जैसे क्लिक करेंगे, आप दिखिए, वो सभी सब्द जहां जहां पर लिखा गया है, वो सभी जगह select कर लिया गया है, यहां पर count भी कर रहा है, कि total यह world 200 item आप कह सकते हो, कि यह सब्द match कर रहा है, आपके लिखे वे सब्द को जो find कर रहा हो, उसको 200 बार इसने search किया है, यानि आपको यह counting भी पता करना है कि कितने बार वो सब्द को लिखा गया है, तब भी आप यह विकल्प यूज़ करके आप पता कर सकते हो, अब दिखेगा, find करना तो आपने देख लिया, अब इसका एक और use हम बताते हैं, आप से कहा गया है कि कि किसी एक particular word को, जो आपके paragraph के अंदर कहीं भी लिखा गया है, हम चाहते हैं, आपको यह task दिया गया है, कि एक सब्द है, fox, जो हमने आपको select करके दिखाया है, इस सब्द को सभी जगा एक बार में ही आप bold करिए, एक बार में ही color करिए, जो भी color करना हो, या एक बार में ही इसको style या इसकी font size को आपको बदलना हो, तो आप ये काम कैसे करोगे हमने कहा कि अगर ये सब्द आपको bold करना है size में बड़ा करना है इसके style को change करना है तो हम एक एक क्या करेंगे एक एक को select करेंगे bold करेंगे size को यहाँ पे हम change करते रह जाएंगे इसमें काफी समय लगेगा लगे गा ना आप बताएं यहां से आप साइज को बडा करोगे यहां से आप बोल्ड करोगे जिसमें आपको कई घंटे का समय लग जाएगा हम बता दें कि यह बिकल्प अगर आपको यूज करना होगा अगर ऐसा काम आपको मिला है कि किसी पर्टिकुलर सब्द को सभी ऐसा करते ही वह सब्द जहां जहां भी आपकी परिग्राफ के अंदर होगा सभी जगह सलेक्ट कर लिया जाएगा और आपको पता है कि जब वह सब्द सलेक्ट हो गया है तो हम फार्मिटिंग टूल बार के दोरा जाए इसकी जो भी फॉंट साइज को रखना है हम रख सकते है बोल्ड करना है बोल्ड कर सकते हैं कलर करना है आप यहां पर फॉंट कलर के दोरा कलर भी कर सकते हो तो आप क्या देख रहे हो आप देख रहे हो कि वह सब्द सभी जगह आपकी फाइल के अंदर सलेक्ट कर लिया गया था और उसको आपने फॉंट साइज भी चेंड किया उ क्योंकि एक-एक सब्द को ढूड़ना, सेलेक करना, उसके स्टाइल, उसके कलर, उसको साइज को बदलना बहुत ही मुश्किल काम होगा, जो आपने देखा कि फाइंड की द्वरा आपने ये काम सेकंड में भी कर दिया है, मिनट भी नहीं कहेंगे, आपको फाइंड करना है, स जैसे साइज करना है, साइज को करिए, और जैसे बाहर क्लिक करेंगे, उस सब्द सभी जगह एक स्टाइल, एक कलर में कर दिया गया है, तो फाइंड का योज, आपने देखा, किसी सब्द को ढूड़ने के साथ-साथ, उसकी फॉर्मेटिंग भी हम कर सकते हैं, अब हम आते जो फॉक्स सब्द हमने लिखा हुआ है, इस फॉक्स की जगह पे आपको किसी अन्य सब्द को रिपलेश करना है, हम चाहते हैं आपको यह काम दिया गया है, कि पूरे फाइल इनदर इस सब्द की जगह पे यह सब्द लिखिए, तो अगर आप यह कमांड नहीं जानते सब्द को ठोड़ेंगे, मिटाएंगे और उसकी जगह पे आप दूसरे सब्द को रखेंगे, लेकिन हम आपको बता दें कि आप यह काम कुछ सेकिंट में ही कर लोगे, इसके लिए आपको रिपलेस आप्शन का प्रियोग करना होगा, शॉर्ट कर तरीका कंट्रोल प्लस ए इसलिए रिपलेस में पहले से लिखा हुआ रहा है, माली जी हम चाहते हैं कि फॉक्स सब्द की जगह पे आपको कैट सब्द को रिपलेस करना है, यहां सहां भी फॉक्स लिखा हुआ है, वहां पे हमें क्या करना है, कैट को रिपलेस करना है, तो हम क्या करेंगे, यहां फा सुरू करते हैं हम यहां से कर्सर को पहले रखते हैं यहां पे कुलिक करते हैं और यहां देखिये the option here find value one find ौव फॉक्ष को find करें देखिये पहली लिदिंदर इस शब्द को find कर रहा था अगर आपको सब्द को replace करना है तो आप single replacement यहां पर कर सकते हो, अगर आप चाहते हो कि इसे भी रिप्लेश करें, तो रिप्लेश कर दें, अगर आप नहीं चाहते हो कि इसको रिप्लेश करें, तो आप यहां फाइंड नेक्स्ट पर आगे बढ़ जाईए, देखें इसको छोड़ देगा, फिर रिप्लेश करना हो तो पर से replace करेंगे ऐसे replace करेंगे और आप चाहते हो कि सभी जगह एक ही बार वो सब्द क्या हो fox सी जगह पर cat हो जाए तो आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर replace all option पर जैसे click करेंगे सभी जगह आप पाएंगे कि वो सब्द क्या हुआ है replace हो चुका है पहले मैंने चार शब्दों को select करके replace कर दिया था अभी उसने 196 replacement किया है यानि 200 वो वर्ड था देखिए 196 replacement कर रहा है क्योंकि पहले मैंने single single replace किया था तो इस option का प्रियोग करके हमने आपको बताया जाएं कि आप किसी सब्द को ढूड़ कर दूसरे सब्द में बदल सकते हो बहुत यह अच्छा विगल्प है अगर आप इसको use करते हो तो काफी समय की बचताब की हो जाएगे अब देख सकते हैं तीसरा विगल्प जो आता है वो है आपका go to का यानि go to का मतलब क्या है मैं आपको बता दूँ कि अगर फाइल में सैकोडो पेज बने हो अभी फिलाल हमारे फाइल के अंदर चार पेजी बने हुए यहाँ देखी एक बड़ा चार दिखा रहा है स्टेटस बार में आप यहाँ देख सकते हो चार दिखार एक बड़ा चार का मतलब है कि आप पहले पेज पर हो और आपकी फाइल के अंदर चार पेजी बने हुए आप चाहो तो यहां से भी आप डबल क्लिक करके गो टू आप्शन को खोल सकते हो या शॉटकर तरीका कंट प्लस जी को प्रेस करें या आप एडिट मेनू के अंदर जाएए गो टू आप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने फाइन रेप्लेस का तीसरा टैब यहां पे देखे खुल जाएगा फाइन रेप्लेस और गो टू अब आप से पूछ रहा है गो टू वाट कहां जाना चाहते हो आप देखिए आप संदिर है पेज पर जाना चाहते हो सेक्शन में जाना चाहते हो लाइन में जाना चाहते हो बुक मार्क पर जाना चाहते हो कमेंट पर जाना चाहते हो यानि यह आपकी फाइल के अंदर यह चीजें अगर बनाई गई है बनाई गई है तो जो भी आपके पेज के उपर इंसेट किया गया है, वहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पर हम जा सकते हैं, तो फिलाल हम पेज पर जा की आपको दिखाते हैं, पेज पर जब आप क्लिक करेंगे, तो यहां आप से पूछ रहा है, इंटर पेज नमबर, यानि जिस पेज नंबर टाइब करिए जैसे हमारी फाइल के अंदर चार पेजिज हैं और उट चोथे नंबर पेज पर जाना चाहते हैं तो यहां चार लिखेंगे और जैसे गो टू पे क्लिक करेंगे हमारा करसर सीधे मूब कर जाएगा यहां देख सकते हैं स्टिटस बार में चार बटा चा आपके सामने वही बिकलब खुलेगा पेज पर जाएगा और यहां पर पेज का नंबर वन या टू या त्री जिस पर जाना चाहते हो उसे टाइप करके आप यहां जैसे को टू पे क्लिक करेंगे यहां देख सकते हैं एक बटा चार दिखाने लगा यारि आप पहले पेज चले गया इसी तरह अगर आप लाइन की बात करें तो आप लाइन नंबर को भी जा सकते हो माली जी आप पहले पेज के पांचवे लाइन पे जाना चाहते हो तो आप क्या करोगे लाइन का नंबर बताईए तो लाइन का नंबर हमने यहां पर फाइफ लिखा और फाइफ ल इस तरह आपकी फाइल के अंदर अगर आपने बुकमार को एड़ किया है, कमेंट को एड़ किया है, माली दिया अगर हम कोई कमेंट एड़ किया है, या हमने फुटनोट एड़ किया है, तो उसके उपर भी हम यहां पे टाइब करके जा सकते हैं, आगे चलके हम बताएंगे फ तो उसके लिए आपको ये तीन बिगल्फ हमने बताया जो काफी Microsoft Word के अंदर किसी भी document को बनाते समय सरवाधिक प्रियोग होते हैं तो अमीद है कि आपको आज का class समझ में आया होगा